लोग सभा चुनाव को लेकर सभी पार्टी कमर कस चुकी है कॉंग्रस के और से भी चुनावी तैयारियां की जा रही है तो तैयारियों को लेकर कॉंग्रस प्रवक्ता राकेश दिना ने क्या कुछ कहा आईए सुनते हैं तो जब कोई करज करता नित्रुत के समख्च अगर कोई भावना रखे तिसे गलत लाइन पे भी नहीं लिया जाना चाहिए हमें लगता है कि ये बग्त के पहले का बात है जब गटबंधन की बात हम करते हैं तो सुभाविक तोर पे हिस्सेदारी और साजेदारी दोनों मजबूत होगी और क्योंकि हमारा भी मकसद और हमारे सहयोगी दलों का भी मकसद यही है कि इस देश में लोकतंतर को फिर से अस्थापित करना है लोकतंतर को बचाना है गांधी के आइडियोलोजी को इस देश में अस्थापित करना है गोटसे के आइडियोलोजी को इस देश से खत्म करना है और हमारा गर्णबंधन का तमाम घटक दल की पहली प्रात्मिक् कौन कहां किसने सीटों पे लड़ेगा जो चुकि वरकर हैं हमारे भी वरकर हमारे पास सीटों को लेकर के अपनी भावना परगट करते हैं कि हमें इस सीट पे सर लड़ना चाहिए इस सीट पे लड़ना चाहिए तो यह कर्च करता हूं कि भावना है और यह भावना का हम कदर करते हैं देखिए हमारा चौदा लोग सवा सीटों पे तैयारी है और तमाम चौदा लोग सवा सीटों के लिए हमने कौडनेशन कमिटी का भी गठन कर लिया है तमाम चौदा लोग सवा सीटों के लिए परवारी और संजोजों को का का की भी गठन हो चुका है तो हमारी तैया पूरी तरह 14 लोग स्वा सिटों पे हैं, चूंकि हम जहां लड़ेंगे और जिन सिटों पे हमारा घटक दल लड़ेगा, तो सुवाविक 요र्प पे अगरम मजबूत होंगे तो उन सिटों पे हम घटक दल भी फएदा पहुंचा सकते हैं, तो अभी हमं आपर 14 लोग सिटों पे सरकार अपना असली चहरा दिखा रही है प्रतुल ने सरकार से जारना चाहा कि जब नीचे के अधिकारी अनुमती दे देते तो फिर वरी अधिकारी सरकारी हस्तचेप में अनुमती क्यों नहीं दे रहे हैं क्यों अनुमती को रद किया जा रहा है प्रतुल ने कहा कि सनातनियों के धैर की परिशा सरकार ना ले उन्होंने मेद्नी नगर का उधारन देते हुए कहा वह SDM की अनुमती को राज्य सरकार के दबाव में DC ने रद कर दिया प्रतुल ने कहा कि विशापों के महसम्मेलन को सरकार अनुमती देती है साथी साथ मुख्यमंत्री भी उसे शिर्कत करते है फिर सनातनियों के साथ या भेदभाव क्यों किया जा रहा है उन्होंने कहा कि राज्य सरकार पूरे तरीके से सनातन विरोध के कारण एक्सपूच्ट है विरोधी सरकार ये सरकार सनातन विरोधी और इस सरकार के कायर से हमेशा ये सिद्ध भी होता है अब आप बताएं धिरेंदर शास्त्री जी जो विश्व विख्यात हिंदू हिर्दे समराठ हैं उनके कारकरम तीन चार शेहरों में जारकन के तैय हो गए थे और उसकी प्रशास्तिक अनुमती भी मिल गई थे लेकिन सरकारी हस्तचिप के बाद इन अनुमतियों को रद कर दिया गया ताजा उधारन मेदनी नगर का है जहां सारी तैयारिया लगबग तैयारिया पूरी हो गई थी उसके बाद भी SDM के पर्मिशन को DC ने सरकार के हस्तचिप के बाद उलड़ दिया तो हमारा मानना है कि एक तरफ महा बिशपों का जुटान होता है जिसमें हजारों लाखों लोग शिरकत करते हैं उसमें मुख्यमंत्री भी सब हमें जाते हैं वहां कोई पर्मिशन की दिक्कत नहीं होती लेकिन सनातनियों के युवा हिर्दय सम्राथ अगर पंडी धिरेंदर शास्त्री जी के आले की खबर होती है तो इनके पसीने छूटने लगते हैं यह सरकार सनातन विरोधी है और हम मांग करते हैं कि सनातन विरोधी सरकार पंडी धिरेंदर शास्त्री जी के कार्टर में खाला ना डाले क्यूंकि सनातनियों कभी ध्यारे की सीमा होती है तो यह मामला उच नियाले में विचाला धीन है और हमें नयाए हर्ष रिजेंसी फैमिली या फ्रेंड्स के साथ आउटिंग हो या राजी आकर ठहना हो या है अनिवर्सरी, बर्डे, मैरिज पार्टी या किटी पार्टी या करना हो कॉर्परेट गेट टुगेदर आपकी हर ओकेजन और मोमेंट को यादकार बनाने के लिए आपकी सेवा में तत पर है होटल हर्ष रिजेंसी, 26 AC and non AC rooms, multi-cousin restaurant for delicious foods, होटल हर्ष रिजेंसी में आपके लिए उपलब्द है, हर आयोचन के लिए perfect banquet hall, होटल हर्ष रिजेंसी, सोर्णरे खापुल, हटिया प्राची IIT, G, Neat Experience के सपने को पंक देने आ गया है, Complete Solution Institute, यहाँ है smart classroom, one-to-one doubt clearing session, ask the expert, video solution और भी बहुत कुछ, मतलब हम करेंगे आपको guide, बनेंगे आपके mentor, foundation classes from class 6 onwards, for your bright future, visit Complete Solution Institute